Hey guys, doctor Devendra Rathore this side, welcome to modern health and nutrition. बात करेंगे माइग्रेन की। अगर आपको समस्या है तो कौन सी अल्टरनेटिव medication है या फिर कुछ ऐसी होम रेमेडीज़ है या फिर हम ओवर the counter medication है जिसकी वजह से हम माइग्रेन के अटैक को कम कर सकते हैं। तो आज उसी विषय पर चर्चा रहेगी। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को और बेल नोटिफिकेशन दबा दीजिए ताकि आने वाली सारी हेल्थ अपडेट आपको मिलती रहे। माइग्रेन एक ऐसी समस्या है जो कि बहुत कॉमन है। अगर हम कहें तो कम से कम मैक्सिमम नंबर ऑफ पेशेंट्स और पर्सन है कभी ना कभी लाइफ में इस चीज़ की ज़रूर कंप्लेन करता है कि उसे माइग्रेन जैसी समस्या हुई है। तो क्या रीज़न होते हैं उसके पीछे, क्या कारण होते हैं, एक वीडियो में मैंने ये वाली सारी चीज़ें कवर कर रखी हैं। ऑब्वियसली इसके पीछे अगर हम कहें तो बहुत सारे अननोन फैक्टर्स होते हैं, डाइटरी फैक्टर्स होते हैं और जो एनवायरमेंटल फैक्टर्स होते हैं। तो बहुत तरह तरह के फैक्टर्स हमें देखने को मिलते हैं जो माइग्रेन के या फिर सिर दर्द को काफ़ी ज़्यादा प्रभावित करते हैं। अगर आपके माइग्रेन की समस्या है तो आप है ना कुछ ऐसी होम रेमेडीज़ या फिर कुछ ऐसी दवाइयाँ या ले सकते हैं जो कि ओवर the counter मिल सकती है। आप कोई भी medication के अकॉर्डिंग आप अपना इलाज कर सकते हैं। तो मेडिकेशनल थेरेपीज़ जो रहती है वो अलग रहती है, लेकिन कुछ ऐसी अल्टरनेटिव मेडिकेशंस होती है जिसे हम यूज़ कर सकते हैं। तो पहला अगर हम कहें तो माइग्रेन अगर आपको है तो आप है ना सबसे पहली चीज़ अपना नाइट जो शेड्यूल होता है, जल्दी सोना जल्दी सोना और ज़्यादा देर तक सोना और कम सोना, दोनों माइग्रेन ट्रिगर करते हैं, एक चीज़ ये रहती है। तो एक पहली चीज़ आप ये चीज़ माइंड में रखें कि आपकी नींद जो होती है at least seven to eight hours की एक कांस्टेंट नींद हो, प्रॉपर नींद हो, ठीक है। तो उसके लिए आप early to bed early to rise वाला एक फॉर्मूला जो होता है आप जानते हैं सब चीज़ें, उसे अपना सकते हैं। सेकंड पॉइंट, अगर आपको माइग्रेन की समस्या है तो एरोबिक एक्सरसाइजेज अपनी डेली रूटीन में आप डालें, जिससे आपको ये वाली प्रॉब्लम कम से कम होने लगेगी। क्या होता है, एरोबिक एक्सरसाइजेज आपकी बॉडी के अंदर स्ट्रेस हार्मोन को कम करता है और स्ट्रेस मेजर एक ट्रिगर होता है माइग्रेन का। तो होप सो आप उस चीज़ को अगर आप रेगुलर एक्सरसाइज एरोबिक एक्सरसाइज करेंगे तो आपकी बॉडी के अंदर natural hormones, happy hormones secrete होंगे, जिसकी वजह से आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। थर्ड पॉइंट, एसेंशियल ऑयल्स, ठीक है। एसेंशियल ऑयल्स बहुत ज़्यादा मार्केट में मिलते हैं, उनकी खुशबू रहती है, ठीक है। तो अगर आपको खुशबू की वजह से माइग्रेन ट्रिगर नहीं होता तो आप अपने कमरे में या फिर अपने बेड पर एसेंशियल ऑयल आप यूज़ कर सकते हैं ड्यूरिंग और आ, मतलब उस स्लीप के दौरान, तो उससे भी आपको काफ़ी रिजल्ट्स अच्छे मिलते हैं। Fourth point is the supplement, vitamin supplements. अगर हम बात करें तो omega fatty acid, vitamin B twelve, multivitamins और विटामिन डी, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है माइग्रेन की समस्या को अवॉइड करने के लिए, ठीक है। तो माइग्रेन की अगर आपको समस्या है तो मेक श्योर आप अपना विटामिन डी लेवल और विटामिन बी ट्वेल्व लेवल ज़रूर चेक करवाएं। अगर ये दोनों में कभी आ, आगे पीछे रहता है तो मेक श्योर आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके इसका ज़रूर ट्रीटमेंट लें, या फिर अगर आपको लगता है तो आप नॉर्मल मल्टीविटामिन टैबलेट अपनी डाइट में ऐड कर सकते हैं, जैसे जो मार्केट में ओवर the counter medications आपको मिलती है। नेक्स्ट पॉइंट के बारे में हम बात करें तो हेल्दी डाइट। हेल्दी डाइट इसका मतलब ये है कि जितने भी आपको माइग्रेन ट्रिगर्स वाली डाइट होती है, जैसे अगर हम कहें एस्पार्टेम हो गया, एम एस जी हो गया, चाइनीज़ फूड हो गया, स्पाइसी फूड हो गया, इन सब से अवॉइड करना है। हेल्दी डाइट आपको लेना है। फर्मेंटेड फूड्स आप नहीं लें तो बेटर रहेगा, अल्कोहल से आप दूर रहेंगे तो बेटर रहेगा। तो हेल्दी डाइट पैटर्न अगर आप फॉलो करेंगे तो आपको माइग्रेन की समस्या नहीं होगी। And last and most important points is the probiotic. Probiotic अगर हम कहें जो दही में होता है प्रोबायोटिक, उसे हमें लेना चाहिए, क्योंकि आपने एक चीज़ देखी होगी, अगर आपके डाइजेशन का आपकी बॉडी के आ, मतलब हेड पर मतलब हेडेक पर काफ़ी ज़्यादा असर होता है। एक वीडियो मैंने बनाया था एसिडिटी में हेडेक क्यों होता है, तो एसिडिटी के कारण जो हेडेक होता है वो भी एक माइग्रेन का ही रूप होता है। और अगर आपको प्रोबायोटिक अगर अपनी डाइट में शामिल कर लेंगे तो आपको एसिडिटी के कारण हेडेक नहीं होगा और नॉर्मल जो मतलब एक कहें हम आपका डाइजेशन अच्छा रहेगा, जिसकी वजह से आपको माइग्रेन के अटैक जो सीवियरिटी रहेगी तो ये कम होती जाएगी। ठीक है, तो ये कुछ पॉइंट्स थे जिनके बारे में मैंने आपको बताया। तो होप सो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। कुछ भी आपको इसके लेकर डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हो। होम्योपैथिक ट्रीटमेंट अगर आप लेना चाहते हो तो दी हुई लिंक पर जाकर आप है ना सब आ, अपना ट्रीटमेंट स्टार्ट कर सकते हो, कंसल्टेशन बुक कर सकते हो। साथ ही अगर आप कोई टॉपिक सजेस्ट करना चाहते हो तो आप हमारे इंस्टाग्राम पे पेज फॉलो करके आप डायरेक्ट डी एम कर सकते हो। Thank you so much guys. जय हिंद, जय भारत।